मिस फैंग दोनों को ब्लैंकेट के अंदर देखकर सभी को बाहर जाने के लिए बोलती है। फिर टिंगयाओ फैंग को थप्पड़ मारती है। फिर वो बोलता है कि तुम फर्स्ट वुमन हो जिसने मुझे मारा है। फिर टिंगयाओ बोलती है कि मैं तुम्हें मार डालूंगी। वो बोलता है कि अब तक मुझे मारने में कोई भी सक्सेसफुल नहीं हुआ है। फिर वो उसे बोलता है कि तुम एक मेड होके यहाँ पर आ गई, अगर कोई भी तुम्हें देख लेता तो तुम्हें बहुत ही बड़ा पनिशमेंट मिलता, मैंने तुम्हें बचाया है। और फिर फैंग उसे मेडिसिन लगाने के लिए बोलता है, पर टिंगयाओ वहाँ से चली जाती है। तभी फैंग उसे गन दिखा के उसके ऑर्डर को फॉलो करने के लिए बोलता है। टिंगयाओ उससे बोलती है कि तुम गवर्नर के मैंशन में शूट करने की बात कर रहे हो, क्या तुम्हें डर नहीं लगता? वो बोलता है कि ये तो मेरा ही घर है, तो मुझे डर क्यों लगेगा। फिर टिंगयाओ बोलती है कि क्या इसका मतलब तुम ही? वो बोलता है कि हाँ, मैं ही इस सिटी का गवर्नर हूँ, फैंग टियानी। टिंगयाओ सोचती है कि मैं अब अपना रिवेंज कैसे लूँगी, क्योंकि ये तो गवर्नर है। उसके बाद वो उसके हाथों पे मेडिसिन लगाती है। फिर फैंग को अपने बचपन की मेमोरीज याद आती है। टिंगयाओ उसे बोलती है कि मैंने अपना काम कर लिया है, क्या अब मैं यहाँ से जा सकती हूँ? फिर फैंग उसे अपना गन दिखाता है। टिंगयाओ उसे बोलती है कि मैं यहाँ से जा रही हूँ, अगर तुम्हें मुझे मारना है तो तुम मुझे मार सकते हो। तभी यूजे बाहर उस लड़की को पूछती है कि क्या हुआ है। वो लड़की बोलती है कि गवर्नर और मेड के बीच कुछ हुआ है। फिर टिंगयाओ बाहर आते ही उसे सभी मारने लग जाते हैं, क्योंकि सभी सोच रहे थे कि उसने गवर्नर को सीड्यूस किया है। तभी वो लड़की आकर सभी को रुकने के लिए बोलती है, पर फिर जानबूझकर उसने टिंगयाओ को धक्का दे दिया और वो सीढ़ियों से गिर जाती है। उसके बाद गवर्नर उसे उठा के वहाँ से ले जाता है। फिर टिंगयाओ को होश आता है और वो उठकर बोलती है कि तुम कौन हो और मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा है। फिर गवर्नर बोलता है कि तुम्हें अच्छा बनने का नाटक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो लड़की बोलती है कि ये मेरी मेड है। फिर फैंग बोलता है कि अब से वो तुम्हारी मेड नहीं है, वो मेरी है। फिर यूजे बोलता है कि ये मेरी फियांसे है, तो आपको थोड़ा सा रिस्पेक्ट दिखाना चाहिए। फैंग बोलता है कि ये तुम्हारी फियांसे है, इसीलिए ही मैं इसे छोड़ रहा हूँ। फिर फैंग उसे बोलता है कि इतना कुछ हो गया, पर क्या तुम्हें कुछ भी अजीब नहीं लग रहा है? यूजे उसे बोलता है कि ग्रैंड मदर ने ये सब ठीक किया है और मुझे ग्रैंडमदर पे पूरा भरोसा है। और एक ही डिफरेंस है तुम्हें और मुझ में कि मैं अपने फियांसे को रेस्पेक्ट करता हूँ, तुम्हारी तरह नहीं। तुम्हारी मिस जी के साथ एंगेजमेंट है पर तुम उसे सिर्फ वेट करवाते हो। तभी मिस फैंग उसके मेड को बोलती है कि इस लड़की को यहाँ से ले जाओ। फिर फैंग मना करता है और बोलता है कि वो अभी भी इंजर्ड है तो उसे रेस्ट करना चाहिए। मिस फैंग बोलती है कि ये हमारे फैमिली रूल्स के अगेंस्ट है। फैंग बोलता है कि मैंने इसके साथ सोया है तो ये मेरी वुमेन है। यूजे उसे बोलता है कि वो टिंगयाओ की मेड है तो उसे अपने साथ टिंगयाओ को ले जाना चाहिए। फिर फैंग बोलता है कि आज से कोई भी उसे बुली नहीं करेगा और टच नहीं करेगा। मिस फैंग बोलती है कि आज तक किसी ने भी मेरे अगेंस्ट नहीं गया है, पर तुम एक मेड के लिए मेरे अगेंस्ट जा रहे हो। ये एपिसोड इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।